जय गुरुदेव। महर्षि वेद विज्ञान विश्वविद्यापीठम के ज्योतिष विभाग द्वारा दैनिक वैदिक panchang और राशिफल का प्रबोधन किया जाता है। 105वां महर्षि संवत्सर चल रहा है। दो हज़ार उन्यासी विक्रम संवत के अंतर्गत अयन दक्षिणायन है, ऋतु वर्षा है, मास श्रवण है, पक्ष शुक्ल है और आज की पुनीत तिथि चतुर्दशी है। गुरुवार का दिन है, उत्तराषाढ़ा nakshatra और आयुष्मान योग है। वणिज करण है तथा आज का सूर्योदय प्रातः साढ़े पाँच बजे हुआ है। सायंकाल सूर्यास्त साढ़े छह बजे होगा। आज विशेष रूप से व्रत की पूर्णिमा है और रक्षाबंधन का यह पुनीत पर्व है। आज अत्यंत महनीय दिवस है। आज के दिन बहन अपने भाई को रक्षा सूत्र बांधती है और येन बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबलः तेन त्वाम प्रतिबध्नामि रक्षे रक्षे माचल। आज स्नेह का वह परिपूर्ण पूर्णता का पूर्णिमा का दिवस है जब हम भगवदीय भाव में अपनी उस दिव्यता को आरेखित करते हैं। आइए अब आज का राशिफल जानते हैं। मेष राशि पर राहु का गोचर चल रहा है। अस्तु किंचित सावधानी रखनी चाहिए। हमें मति भ्रम रह सकता है, स्थिति का स्पष्ट ज्ञान होने में असुविधा हो सकती है। इस निमित्त हमें गणेश जी का आराधन करना चाहिए, रुद्राभिषेक करना चाहिए, भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए कि हमारे जीवन में वे मार्ग स्पष्ट करें, आशीर्वाद से अभिसिंचित करें। वृष राशि पर मंगल का गोचर चल रहा है। ग्रह स्थिति अनुकूल है, आय के स्रोत विकसित होंगे, भूमि भवन का योग बन रहा है, कार्य क्षेत्र में प्रगति संकेतित है। अधिक लाभ के लिए आप भगवान गणेश जी का अर्चन कर संकट नाशन गणेश स्तोत्र का पाठ करें।
मिथुन राशि। मिथुन राशि पर भगवान की अत्यंत कृपा है। आज का दिवस अत्यंत शुभ और मंगलकारी होगा। भ्रमण के योग बन रहे हैं। कार्य क्षेत्र में अनुकूलता रहेगी। पूर्व दिशा से कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। रुके काम बनेंगे। विष्णु सहस्र नाम का पाठ करेंगे तो और कृपा प्राप्त होगी। कर्क राशि। कर्क राशि पर शुक्र और सूर्य का गोचर चल रहा है। चंद्रमा और शनि की सप्तम दृष्टि पड़ रही है। अस्तु प्रगति होगी, कार्य में विलंब हो सकता है, लेकिन सुनिश्चित रूप से यश होगा। राजकीय पक्ष से सहयोग प्राप्त होगा। गुरुजनों का आदर करें। माता पिता की चरण वंदना करने से, उनका आशीर्वाद लेने से आपके मनोरथ निश्चय ही पूर्ण होंगे। आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। सिंह राशि। सिंह राशि पर बुध का गोचर चल रहा है। प्रभु की कृपा से आज आपका दिवस अत्यंत शुभ है। विद्या, विवेक, विचार, विनय तथा इसका पारस्परिक आपके अंतःकरण से संबंध आज अनुप्राणित हो रहा है। इसलिए देव कृपा बरस रही है। गुरुजनों का आशीर्वाद प्राप्त होगा और आपके मनोरथ पूर्ण होंगे। विष्णु सहस्रनाम का पाठ करेंगे तो और मंगल होगा। कन्या राशि। कन्या राशि पर बृहस्पति की सप्तम दृष्टि पड़ रही है, अर्थात गुरुजनों की कृपा से आपके कार्य सिद्ध होंगे। पारिवारिक वातावरण रहेगा, प्रियजन से भेंट होगी तथा रुके काम बनेंगे। गजेंद्र मोक्ष स्तोत्र का पाठ करने से भाग्योदय होगा। तुला राशि। तुला राशि पर केतु का गोचर चल रहा है। कार्य में व्यवधान आ सकते हैं। प्रगति के लिए निरंतर भगवान गणेश जी, शिव जी का अर्चन वंदन करें। कार्य सिद्धि के संकेत हैं। अनंत शुभकामनाएं। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि पर मंगल की सप्तम दृष्टि पड़ रही है। आज आप भूमि, भवन, वाहन क्रय कर सकते हैं। आर्थिक लाभ होगा, प्रियजनों से भेंट होगी, सामाजिक वातावरण उन्नत होगा। आज उपहार लें और उपहार दें, आपके मनोरथ पूर्ण होंगे।
धनु राशि। धनु राशि पर आज अत्यंत अनुकूलता के संकेत दिखाई दे रहे हैं। प्रियजनों से मिलन संकेतित है, भावुकता रहेगी। भाग्य कारक आज का दिवस है। इसे और उन्नत बनाने के लिए राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें, शुभ होगा। मकर राशि। मकर राशि पर चंद्रमा और शनि का गोचर चल रहा है। शुक्र और सूर्य की सप्तम दृष्टि पड़ रही है। आज आप विशेष रूप से खान पान में संयम बरतें। अनुपान भेद से आहार ग्रहण करने से आप स्वास्थ्य रक्षा कर पाएंगे। अत्यंत आवश्यक है कि आप रुद्राभिषेक करें, भगवान गणेश जी की अर्चना वंदना करें। ओम नमः शिवाय का जप करने से आप स्वास्थ्य रक्षण कर पाएंगे। सावधानी पूर्वक कार्य करें। कुंभ राशि। कुंभ राशि पर बुध की सप्तम दृष्टि पड़ रही है। मनोनुकूल सफलता संकेतित है। भाव विचार का समन्वय रहेगा। कार्य क्षेत्र में प्रगति संकेतित है। विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें। मीन राशि। मीन राशि पर बृहस्पति का गोचर चल रहा है। विद्या, विनय, विवेक, विचार और व्यवहार का पारस्परिक समन्वय आपके उत्कर्ष में आज कारक बनेगा। आपके व्यवहार से आपके प्रियजन संतुष्ट होंगे, आपके प्रति अनुकूलता का भाव विकसित होगा और इसका भविष्य में आपको बहुत लाभ होगा। इसलिए धैर्य बनाए रखें, मधुर वचन बोलें, प्रभु कृपा से आपका मंगल होगा। अपने ग्रहों के पूर्ण प्रभाव को प्राप्त करने के लिए अंतःकरण की शुचिता के साथ भावातीत ध्यान का सतत अभ्यास आपके जीवन में शुभता लाएगा। अनंत शुभकामनाओं के साथ रक्षाबंधन की बहुत सारी मंगल कामनाएं। जय गुरुदेव।